सल्मान खान ने दबंग टीन के को स्टार का करवाया इलाज अब बोला वो बहुत महान हैं सल्मान खान अपने दोस्तों की मदद करने में कभी पीछे नहीं हटते हैं जब भी किसी सेलेब्रिटी को उनकी जरूरत पड़ी उन्होंने हर तरह से उसका साथ दिया दो महीने पहले फिल्म दबंग के एक जूनियर आर्टिस्ट ददी पांडिय को हार्ट अटाइक आया था सल्मान को जैसे ही ये बात पता चली उन्होंने ददी का पूरा इलाज करवाया अब ददी ने सल्मान को दंगनेबाद कहा है spotaboy.com की रिपोर्ट के अनुसार ददी को मुंबई में उनके घर पर हार्ट अटाइक आया था उन्हें तुरंत अस्पताल ले जाया गया वो दो दिन तक ICU में भरती रहे सल्मान ने उनके अस्पताल का पूरा खर्च उठाया ठीक होने के बाद से अभी तक ददी की सल्मान से मुलकात नहीं हो पाई है फिल्म में दड़ी ने पुलिस कॉनसर टेबल का रोल ने भाया था डॉक्टर्स ने उन्हें बेड रेस के लिए बोला है दड़ी ने सल्मान को दंगनेबाद देते हुए कहा वो बहुत दयालू है जितना भी कहूं उनके लिए उतना ही कम है वो बहुत महान हैं बतादें कि दबंग तीन को प्रभुदेवा डायरेक कर रहे हैं फिल्म के बारे में अरबाज खान ने कहा था मैं फिल्म को लेकर काफी उत्साहित हूँ हमने सेट पर बहुत मज़े किये हैं लोगोंने मुझसे कहा है कि उन्हें फिल्म से काफी उमीद है मुझे लगता है कि ये अच्छी बात है फिल्म की 60% दी शूटिंग पूरी हो चुकी है सितंबर तक शूटिंग खत्म हो जाएगी फिल्म में सुनाक्षी सिना रजो के रोल में देखेंगी साथ ही महेश मांजरेकर की बेटी साई भी इस फिल्म से डेब्यू करने जा रही है फिल्म 20 दिसंबर को रिलीज होगी हाल ही में सल्मान खान ने फिल्म को लेकर बड़ा फैसला किया फिल्म के सेट पर फोन बैन कर दिये गए हैं जिससे कोई भी सीन लीक ना हो